नमस्कार साथियों, आज है संडे और आज फिर लेकर आया हूं मैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए फिर हाजिर हुआ हूं। जो आपकी कमेंट्स होती हैं उनको मैं संडे को पढ़कर और उनके सवालों के जो जवाब होते हैं उनको इस वीडियो के थ्रू देने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। और जो सवालों के जो जवाब देता हूं वो उनसे निश्चित अच्छी तरीके से आपको उनके जवाब मिल जाए, ऐसी मैं पूरी पूरी कोशिश करता हूं। तो अगर आपकी भी कोई अगर समस्या है तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब मैं आने वाले संडे पर ज़रूर उसका जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। ठीक है, तो कुछ कमेंट्स जो कि अपने इस हफ्ते में आए हैं उनका पूरा अपन निवारण करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत कर देते हैं। देखिए यहाँ पर जो कमेंट है ए एन टी, जो इनका चैनल का या इनका नाम है यूज़र का, तो इन्होंने जो कमेंट लिखी है, खैर मेरे ये समझ में नहीं आया कि इन्होंने लिखना यह लिखना क्या चाहते हैं। प्रोमो एस एम लिखा है इन्होंने, ठीक है, इनकी जो भी है, लेकिन मेरे समझ में नहीं आया। ठीक है, अगला देखिए यहाँ पर जो कमेंट आई है जो कि अभी नहीं आया है, फेक न्यूज़ है ब्रो। देखिए बहुत सारी कमेंटें हैं, समझना ये लॉजिक क्या है। बाय रिजल्ट आ गया है, मेरे पहले बैक दिखा रहा था और मैं पास हो गया हूँ। देखिए ये कमेंट ये है। फिर यहाँ पर देखिए रिपोर्ट करो ऐसे झूठे लोगों को, ठीक है, सुनना भी कमेंट थोड़ा सा पढ़ लेते हैं अपन। नहीं आया है, पुराना रिजल्ट शो हो रहा है, बाकी झूठ बोल रहा है सर। ठीक है, कब आएगा रिजल्ट, कोई परवाह नहीं एनसीवीटी को, डिले पर डिले बोला बोलो सैलरी देने हम लोगों को वेट करेंगे। जो भी है इनको थोड़ा सा देख लीजिए, आप कमेंटों को पढ़ सकते हैं। साले झूठ मत बोल, अभी नहीं आया है तो व्यूज़ के लिए। देखिए यहाँ पर झूठ की हद होती है भाई। ठीक है, आपका प्यार है जो भी आपने लिखा है। ठीक है, अबे क्यों झूठ बोल रहा है, व्यूज़ के चक्कर में रिजल्ट को लेकर बिल्कुल मजाक मत किया करो यार। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये जो कमेंट है ना सारी ऐसी कैसी हैं, इनको आप एक नज़र में पढ़ लीजिए। ठीक है, यहाँ तक मैं आ जाता हूँ कि आखिरकार ये इन बच्चों ने इस तरीके की कमेंट क्यों की है, वो मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। देखिए मैंने जो है ना एक आठ मार्च को जिस दिन होली थी उस दिन आपका रिज़ल्ट आने की संभावनाएँ थी। ठीक है, रिज़ल्ट आने की संभावनाएँ थी और उस दिन होली थी, तो मैंने देखा कि भाई आठ मार्च को जैसे कि एनसीवीटी का जो लेटर आया था उसमें लिखा हुआ था कि आठ मार्च को आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो उसी हिसाब से मेरे पास एक एडमिट कार्ड था जो कि छः फरवरी का एडमिट कार्ड था। छः फरवरी का एग्ज़ाम, हाँ छः फरवरी के एग्ज़ाम का जो ईडी का एग्ज़ाम दिया था बच्चे ने छः फरवरी को, उसका एडमिट कार्ड था। मैंने उसका रिज़ल्ट निकाला तो वह उसमें पास दिखा रहा था। ठीक है, मैंने उसको देखा तो पास दिखा रहा था। मैंने दूसरा एडमिट कार्ड, मतलब कि दूसरे एक और मेरे पास एडमिट कार्ड था, उसको मैंने नहीं देखा और मैंने निकाला भी नहीं उसका, मैंने एक ही निकाला था और एक में ही बच्चा पास हो गया था। तो उस आधार पर मैंने ये जल्दबाजी में निर्णय ले लिया था कि रिजल्ट आ गया होगा, ठीक है। रिजल्ट आ गया तो मैंने न्यूज़ बनाकर और आप तक पहुंचा दी, ठीक है। लेकिन जब न्यूज़ को बच्चों ने देखा और उन्होंने रिजल्ट निकाला, जब रिजल्ट निकाला तो उनका रिजल्ट जो पुराने वाला है ना वही शो हो रहा है। उनका क्या हो रहा है, पुराना वाला ही शो हो रहा है। जब पुराना वाला ही शो हो रहा है तो बच्चों ने इस तरीके की कमेंट कर दी, ठीक है, इस तरीके की कमेंट कर दी कि झूठ बोल रहे हो, फेक न्यूज़ है, ये है वो है, जो भी इन्होंने इनका जो प्रेम था वो इन्होंने दर्शाने की कोशिश की, ठीक है, चलिए फेक न्यूज़ से। अब फिर मैंने उसको वापस से दोबारा मेरे पास वापस से मैंने उसी रिजल्ट को चेक किया तो उसमें तो पास हो रहा है बच्चा। फिर मेरे पास एक और एडमिट कार्ड था, उसका देखा तो उसका भी पुराना ही शो हो रहा है। तो मैंने भी देखा, दो तीन का निकाल कर मैंने देखा तो पता चला कि बस वो एक ही रिजल्ट है जो कि उसमें पास बच्चा बता रहा है और बाकी रिजल्ट में पुराना वाला ही शो हो रहा है। तो अब इसका आप क्या निर्णय निकाल सकते हो, खुद मेरे समझ में नहीं आया कि उस बच्चे का पास कैसे बता रहा है, ठीक है। और देखिए एक और यहाँ पर कमेंट आई थी जो कि भाई रिजल्ट आ गया है मेरा, पहले बैक दिखा रहा था और मैं पास हो गया। तो अभी इस स्टूडेंट ने ये बात कैसे लिख दी, ठीक है। तो यानी कि मेरे को ऐसा लगता है कि रिजल्ट उस दिन 8 मार्च को कुछ एक बच्चों के, कुछ एक बच्चे यानी कि न के बराबर बच्चों के रिजल्ट उस दिन अपडेट हुए थे। बाकी जाने क्या गड़बड़ी हुई कि वापस से वो के वही रिजल्ट, दूसरे बच्चों के वो के वही रिजल्ट हो रहे, पूरा रिजल्ट आए नहीं और अभी तक रिजल्ट नहीं आया। तो ये एनसीवीटी है, ये कुछ भी कर सकती है। हम उस दिन जल्दबाजी की वजह से मैंने वीडियो अपलोड कर दिया था, मैंने 2-4 का अगर मैं निकाल देता तो मेरे को भी पता रहता, लेकिन जल्दबाजी में हो गया, मैंने वापस से उस वीडियो को हटा दिया। हम व्यूज़ के लिए कुछ भी नहीं करते, आप हमारे वीडियो देख सकते हैं, ज़्यादातर मैं पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो सारे पढ़े वाले कंटेंट ज़्यादा है, फालतू मैं एक भी वीडियो नहीं डालता, ठीक है। आप मेरे वीडियोज़ देख सकते हैं, उन पे व्यूज़ आपको कम मिलेंगे, लेकिन मैं पढ़ाने पर ज़्यादा फोकस करता हूँ। कभी भी मैंने व्यूज़ के लिए आपको कंटेंट देने की कोशिश नहीं की है, ठीक है। तो ठीक है, जो भी आप समझो, खैर ठीक है, ठीक है। तो ये क्लियर कर दिया मैंने। रिजल्ट 8 मार्च को कुछ एक बच्चों का आया था, ये मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जो मैंने एडमिट कार्ड से रिजल्ट निकाला है उसका पता चला है कुछ एक बच्चों का, ठीक है। और कुछ बहुत सारे और सभी बच्चों का, मतलब कि जो बच्चे हैं उनका तो आया नहीं, अभी तक आया भी नहीं। जब भी आएगा तब फिर मैं एक और न्यूज़ आपको ज़रूर दूंगा। फिलहाल मैंने उस वीडियो को हटा रखा है, ठीक है। तो जब सभी का क्लियर हो जाएगा तब अच्छे से रिजल्ट पर चर्चा कर लेंगे, ठीक है। बाकी और इस देख लेते हैं अपन कमेंट है, जो कि यहाँ पर कमेंट है।
देखिए ये तो क्या है सही, ये कमेंट तो चल ही रही है पिछले काफ़ी समय से कि हमारा रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। तो इन पर तो कोई अपन बाकी बच्चा लिखता है पागल, अब ये पागल किस हिसाब से लिख रहा है, ठीक है। चलिए इनका प्यार है जो कि इसी तरीके से ये जाहिर कर रहे हैं। बाकी छः दिन पहले एक कमेंट आई थी जो कि ड्रीम नाम के, सर ईडी में माइनस वन सौ हो रहा है अभी भी मेरा और पाँच स्टूडेंट भी पाँच स्टूडेंट का सेम है, यानी कि वही प्रॉब्लम माइनस एक सौ हो रहा है, ठीक है। तो अभी तक ये क्लियर हुआ नहीं, रिजल्ट आएगा तभी क्लियर हो पाएगा, और रिजल्ट कब आएगा ये तो किसी को पता नहीं है, ठीक है। कोई भी यूट्यूबर कोई भी बता रहा है कि तब आ जाएगा वह आ जाएगा, तो जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक आप विश्वास भी मत करना। नोटिफिकेशन जो वेबसाइट है उस पर अभी तक आया भी नहीं कोई भी, ठीक है। तो अभी तक कोई खबर नहीं है। सर कब अपडेट होगा कुछ बताए तो क्या बताए, कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। सर एस का time table कब आएगा, तो एस का time table का तो अभी नहीं आया है, इसकी भी कोई जानकारी आती है तो आपको ज़रूर बताने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पर वही कमेंट आ चुके हैं। सर हमारा 2019 और 21 सेशन से मैं ईडी में फेल हूँ, मैं सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम दिया, मुझे बोला गया कि आपका रिज़ल्ट 8 मार्च को मिलेगा, यह सही है? अब देखिए 8 मार्च को तो रिज़ल्ट आया नहीं, तो क्या कहें आपको, ठीक है। तो रिज़ल्ट आ जाएगा, टेंशन ना लीजिए। और जाने क्या दिक्कत आ रही है, जो इन्होंने कहा 8 मार्च का तो नहीं आया अभी तक। अब संडे का होली का ऐसा कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन जाने क्या देरी हो रही है या तो अब देखिए कुछ भी हो रिजल्ट तो आ ही जाएगा, लेकिन समय लगेगा, जाने कितना लगे ये किसी को पता नहीं है। तो यही थी अभी तक की कमेंट है जो कि मैंने आपको बताने की कोशिश की है, आपके जो सवाल हैं उनके जवाब देने की कोशिश की है। तो मिलेंगे अगले संडे फिर कमेंट सेशंस को लेकर, ठीक है, धन्यवाद।